दोस्तों हर इंसान के दिल की गहराईयों में कुछ ड्रीम्स चुबे होते हैं, जिने वो पूरा करने की कोशिश करते हैं, क्या आप ने अभी तक अपने उन सपनों को पूरा करने के लिए कोई जरूरी कदम उठाया भी है, क्या आप ने उस सपने को पूरा करने की कोशिश कर भी है या फिर शुरुआत की भी है अज मैं आपको जिन्दगी का एक सच बता रहा हूं जो जानना बहुत ज़रूरी है आपके सपने की योर आपका पहला कदम बहुत मुश्किल हो सकता है सब कुछ आसान होगा ये बात कहकर मैं आपसे जूट नहीं बोलना चाता आपको कभी भी बाधाओं के खदम होने का इंतजार नहीं करना है क्योंकि आपके रास्ते में आने वाली बाधाएं कभी भी खदम नहीं होंगी आप सभी जानते होंगे कि तैरने के लिए आपको नदी में कूदना पड़ेगा नदी किनारे खड़े होकर आप तैरना नहीं सीख सकते हैं इसलिए अगर आप बाधाओं के खदम होने का इंतजार करेंगे तो आपका सपना एक सपना बंद करके रह जाएगा सपनों को हकीकत में बदनने का एक ही रास्ता है हिम्मत करके इन बाधाओं के सामने खड़े हो जाईए किसी भी सपने को पूरा करते समय रास्ते की सबसे बड़ी समस्या वो लोग होते हैं जो हमारे सपने से सहमत नहीं होते ऐसे लोग आपको हमेशा ही आपके सपने से बटकाने की कोशिश करते हैं जैसे कि आप गरत कर रहे हैं आपका सपना पूरा नहीं होगा ऐसा करना चाहिए था, वैसा करना चाहिए था आपने ऐसे लोगों की और ध्यान न देते हुए अपने सपने को पूरा करना है इतना मुश्किल भी हो सकता है कि आप हत्यार ही डाल दें अपने आप से कह दें कि मुझसे नहीं होगा अगर आपने अपने सपने को पूरा करने का फैसला कर लिया है तो आपको अपने experience से एक सला दूँगा मैंने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि opposition और बुराई करने वाले लोग हर इनसान की जिंदगी में होते हैं ये एक आम बात है अगर आप ऐसे लोगों की सुनेंगे तो आप कभे भी शुरुआत नहीं कर पाएंगे ये तो थी पहली problem अगर हम दूसरी problem की बात करें तो ज्यादा तर लोग अपने dreams को इसलिए पूरा नहीं कर पाते क्योंकि वो ऐसा सोचते हैं कि किसी भी dream को पूरा करने के लिए हमारे पास अच्छे हुनर होने चाहिए हमारे पास qualification होनी चाहिए लेकिन ये बात सच नहीं है सच है कि आप उस काम को करने से ज्यादा सीखेंगे ना कि इंतजार करने से क्योंकि उस सपने के लिए काम करते समय आपका हुनर और आपकी यूग्यता अपने आप ही बढ़ती चली जाएगी जब भी आप अंदर से तूट जाएं या फिर आपको घबराहट मिसूस हो ऐसे समय में अपनी आँखें बंद कर लीजिए और सोचिए कि आपका सपना पूरा हो गया है आप लोगों के लिए एक उधारन बन चुके हैं सबी के जुबान पर बस आपी का नाम है ऐसा करने से आपको बूस्ट मिलेगा करने के सामने चाहिए कहिए अपने आप से मज़ा आजाएगा मैं भी करके आया हूँ मज़ा आगया थेंक यू